अभी अभी खबरों का रुप कर लेते हैं राष्टवाद के साथ विकासवाद और सेवाबाद 2022 के चुनावी समर में बीजेपी के नई हत्यार होंगे पार्टी कायकरता प्रदार मंती नरेंद मूदी और मुखे मंती योगी आदितिनाद की सत्ता की चाल ठाल चिंतन सरुकारों संकल्पों और समाजिक समर्पन को लेकर लोगों के बीच जाएंगे उनसे 2022 पे प्रदेश में एक बार फिर बीजेपी सरकार बनाने के लिए मद्दान का आवहान करेंगे बीजेपी प्रदेश कारे समीती की शुकुरवार को दिन भर चली बैटक से ये पूरी तरह से साफ हो गया है पार्टी ने इस बैटक के जरीए 2022 पे होने वाले विदान सबस्चुनाव की रंपेरी फूग दी है प्रदान मंत्री नरेन मोदी ने ब्रस्पतिवार को वार नसी में राष्टुवाद के सहरे जातिवाद और भाई भतीचवाद के आरूपों से घिरी रही प्रदेश की पूरवरती गार बीजेपी सरकारों पर निशाना साते हुए योगी सरकार के विकासवाद की बात कही थी प्रदेश कार समीती की वैठक में मोदी के मंत्र पर ही आगे बढ़ते हुए कोरोना और कल्यान कारी योजनाओ का लाव ज़रत मंदों तक पहुंचाने का अवहान करते हुए राष्टुवाद, विकासवाद और सेवावाद का इजिंडा कारेकरताओं को सौपा गया राष्ट्य अध्यक्ष जेपी नज्डा के सामने सीम योगी आधितिनाथ प्रदेश प्रभारी रादा मोहन सिंग और प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत देव सिंग ने जो मुद्दे उठाए बीजेपी सरकारों के निर्णे बताए आगे के तैयारी की जानकारी दियुस से भी वीजेपी की चुनावी लड़ाई की तैयारी की छलक देखने को मिल रही है विदायक नवजोद सिंग सिद्दू को कॉंग्रेस अध्यक सोनिया गांदी द्वारा शुक्वा को दस जनवत इस से अपने आवास पर बुलाई जाने की खबर फैलते ही पंजाब कॉंग्रेस में खल्चल तेज हो गई है इससे पहले कि ये बैटक शुरू होती ही मुख्यमंदरी काप्टन अमरिंदर सिंग ने भी अपने OSG नरिंदर भामरी के साथ सोनिया गांदी के नाम एक पत्र पहुँचा दिया काप्टन अमरिंदर सिंग ने अप्रत्यक्ष तौर पर हाई कमान को चिताया कि व्यक्ति को आगे पढ़ाने की वज़ा से पाठी का बटपारा होने से रुका जाए जानकारी के अनुसार काप्टन का पत्र पहुँचते ही सिद्दू को लेकर बनी हवात थम गई और हाई कमान पत्र में काप्टन द्वारा उठाय गए मुद्दो पर विचार करने में सरकार व्यस्त हो गई पंजाब प्रदेश कॉंग्रेस के प्रधान पत्र को लेकर पार्टी मामलों के प्रभारी खरीश रावत ने गुरुवार को चप से नव्जोज सिंग सिद्दू के नाम की गैर अधिकारिक घोषणा की तबी से पंजाब कॉंग्रेस में खल चल तेज हो गई है सिद्धू शुक्रवार सुभा पटियाला से दिल्ली रवाना हुए थे तो ये माना जाने लगा कि सोन्या गांधी उनसे मुलाकात के बाद विदिवत तौर पर उन्हें प्रदेश प्रधान घुशित कर देंगी लेकिन सिद्धू के दिल्ली रवाना होते ही सांसर मनीश तिवारी ने भी ट्वीट कर प्रदेश प्रधान के पत्र पर हिंदू नेता की पैरविकर डाली करनाटा के सीम बीएस यदिवरप्पा ने शुक्रवा को प्धान बंदी नरे नमोदी से मुलाकात की और मेके दातू बांध परियोजना के साथ राज्जे के विकास से चुड़ी लंबित परियोजना के जल्द ही क्रियावयन के करने का आग्रे किया राज्जे के नेत्रत वरिवर्तन की अचकलों के बीच दल्ली पहुँचे मुख्य मंत्री से जब इस बारे में सवाल किया गया तो यदिवरप्पा ने कोई सीधा जवाब नहीं दिया उन्होंने हस्ते हुए पत्रकारों से कहा मैं नहीं जानता आप ही बताओ मुख्य मंत्री ने कहा कि मैंने प्रधान मंत्री से राज्जे के कुछ विकास कारे को जल्द ही क्रियाविन करने का आग्रे किया है और इस पर मैं सहमत हो गए है ये पूचे जाने पर कि क्या मेके दातू बावंध परियोजना पर भी प्रदान मन्ति से चर्चा हुई येदि उरप्पा ने कहा कि सबी मुद्धो पर चर्चा हुई है मुख्य मंतरी ने कहा कि बैंगलूरू लोटने से पहले वो श्रनिवा को सारी जानकारी विश्तत रूप से साजह करेंगे पतादें प्रदानमंती से मुलाकात से पहले बहाते जंता पार्टी के नेता येदियूरप्पा ने दिल्ली पहुंचने पर करनाटक भवन में पत्रकारों को बताये था कि वो केंद्रिय घ्यम मंतुरी अमिज शहा और रक्षा मंतुरी राजणा सिंग समित कई केंद्रिय मंत पत्रिय ने कहा कि इस बारे में यदि उनको शीर्श निताओं से कोई चर्चा होगी तो वो जरूर बताएंगे साथ ही येदियूरप्पा के साथ दिल्ली दौरे पर राज्य सरकार का कोई अन्यम मंतुरी नहीं आया बतादें अलबत्ता उनके पुत्र बी आई रागवन ज तमाम अटकले लगाई जा रही हैं हाला कि येदियूरप्पा ने साथ कर दिया है कि जो भी जानकारी होगी वो शनिवार को यानि की आज वापिस लोटने से पहले पत्रकारों के साथ शाध्या करेंगे विदानसभव पाद्यक्ष रनबी गंगवा की गाड़ी पर पत्राव के आरोपी पांच किसानों पर राजद्रों के तहत केस दर्श करने के मामले में शुक्रवा को प्रशासन की किसान नेताओं के साथ बैठक बेनतीज रही किसान संगठन पांचों किसानों की रहाई की मांग पर अड़े रहे जिसके बाद किसानों ने श्रीवार को S.P. काराले का खिराफ करने का एलान भी कर दिया है इसके चलते पर शाषों ने सतरकता बढ़ा दिया वारी पुलिस बल भी तेनात कर दिया है बतादेन लगू सच्चिवाले में उपायुक्त अनीच जियादव पुलिस अधिक शक अर्पिजेन एडिसी उत्तम सिंग ने लगू सच्चिवाले में किसान लखविंद्र सिंग ओलक और मैक्स सहूवाला हैपी रांडिया गुरू प्रेम देशू जोधा बलबंद सिंग के स से प्रदर्शन कर रहे थे किसानों ने कहा कि पुलिस ने उनके खिलाफ राज़त्रों की धारा के साधार पर लगाई गया हमने के अपने ही देश के खिलाफ विर्द्रों किया है इस पर भी पुलिस अधिकारी कोई संतोष जनक जवाब नहीं दे पाए बैचक में प्रसाश की किसान नेताओं के साथ बैचक हुई थी कल जो बे नतीज़ा निकली प्रसाशन की बैचक में कोई भी नतीद्या निकलता हुआ नहीं आया हाला कि पाँच किसानों की रिहाई की मांग पर किसान नेता अड़े रहे गुजराज सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड ने आज बारवी का साइंस स्ट्रीम में रिजल्ट जारी कर दिया है स्कूलों की बोर्ड की अधिकारिक वेबसाइट यानि की gseb.org पर रिजल्ट डाला गया है जिस पर छात्र अपना रिजल्ट देख पाएंगे और इसके साथ ही अपना इंडेक्स में नंबर और पासवर्ड का उप्योग करना होगा चात्रों को बता दें परिक्षा के लिए रजिस्टर्ट सभी एक लाग साथ हजाद दोसो चौसर्ट स्टूरेंट्स पास हुए हैं जिन में से सरसथ हजार अठाइस लड़किया और चवालेस दोसो चपतेस लड़किन शामिल हैं जबकि कुल 3,245 स्टूरेंट्स ने A1 ग्रेट और 15,216 ने A2 ग्रेट चबकि 24,700 से जज़ादा बच्चों ने B1 ग्रेट और 26,000 से ज़ादा बच्चों ने B2 ग्रेट राइड हासिल किया है बता दें दोसो 89 चात्रों को E1 और 4 चात्रों को E2 ग्रेट भी मिला है रिजल्ट के वल स्कूल चेक कर सकेंगे साथी चातों को अपना रिजल्ट अपने सरकुलर से ही लेना होगा इसके साथी रिजल्ट का लिंक कुछ ही देर में एक्टिव कर दिया जाएगा बता दें कोरोना संकट के चलते गुश्रात बोर्ड बारवी की परिक्षा रद्ध कर दी थी इसलिए वेकलपिक मुल्यानकन मान डंडो के अधार पकक्षा बारा विज्ञान के रिजल्ट खोशित कर दिये गए हैं बोर्ड ने रिजल्ट तयार करने का फॉर्मूरा पहले ही जारी कर दिया था बता दें बोर्ड रिजल्ट आज सुवा आठ बजे ही अधिकारिक वेबसाइट रिजल्स.gseb.org पर जारी कर दिया गया था कोरोना की वज़ा से बोर्ड के एक्जाम नहीं किये गए थे जिसके बाद गुच्राद बोर्ड ने एक तरीका भी बताया था कि किस आधार पर बच्चों का रिजल्ट बनाए जाएगा यूपी विदानसवर चुनाव से पहले कॉंग्रेस महास्चे प्रियंका गांधी ने मोर्चा समाल लिया है लगनों पहुंचने के बाद से वो लगातार एक्शन मोर्ड में दसरा रही है और उनकी मौझूदगी कॉंग्रेस कारे करताओ में उत्सा भी भर रही है प्रियंका गांधी आज अपने यूपी दौरे के दूसरे दिन लखीमपुर खिरी पहुंचेंगी जहां वो रेप पीडिताओ बच्चियों के परिवार से मिलेंगी प्रियंका के यूपी दौरे से कॉंग्रेस कारे करता उत्सा में है वहीं लखीमपुर खिरी में बीते त करेंगी उसके बाद भरती घोटाले, रुकी खुई भरतियां, प्रतियोगी च्छात्राओ और बेरुजगार मंच के पदधिकारियों के साथ भी वो बैठा करेंगी इस सारी कवायत का मकसद सिर्फ ये है कि अलग-अलग मुद्दों पर यूपी सरकार को खेरा चाए शुक अब भी प्रियंका ने निशाना साधा तो बीजेपी ने उन्हें राजस्तान की याद दिलाने की कोशिश की तो बता दे अपने तीन दिवसी दोरे पर प्रियंका गांधी का लखनों पहुंच रही थी जिसके बाद आज वो लखनों में लखीमपूर खेरी भी जाएंगी जहां पर रेप पीडिताओं के पहेज़रों से मुलाकात करेंगी उसके बाद कई लोगों से मुलाकात का उनक कार फिर से अपनी चपेट में ले लिया है कोरोना के टेल्टा वेरियन का तेजी से प्रसार और टीका करण की धीमी गती के कारण दक्षिन नेशिया महमारी से युद्ध का सबसे बत्तर मैदान बनता जा रहा है जॉन होपिंकिन्स युनिवरस्टी के आक्रो के अनुसार लेटिन अमेरिका और भारत समित अन्य देशों में संक्रमन ने तुबारा रफ्तार पकड़ ली है पिछले साथ दिनों में बुद्वार तक मौतों के ग्राफ में 40% की बहुत्री हुई है जो दुनिया भर में सबसे तेज है विज्ञाने को का नुमान है कि आने वाले समय में संक्रमन का ग्राफ बढ़ने पर मौतों का भी ग्राफ पड़ेगा आकड़ों के विश्टलेशन से पता चलता है कि दक्षिन पूर्व एशिया में कुल टीका करण की दर 9% है वहीं पश्चिम देशों यूरोप और उत्री अमारिका में आदे से ज्यादा अबादी को टीका लग गया है सबसे खराब इस्तिती अफरिका और मध्य एशिया में है जहां टीका करण की दर बहुत ज्यादा कम है इसी का नतीजा है कि संक्रमन एक बाफ फिर से बेकाबू होता हुआ दिख रहा है सिंगापूर एक मात्र ऐसा देश है जिसने अपनी सीमाओं को खोला तो है लेकिन टीका करण पर जोड़ते रहा है आवजाही को लेकर कई तरह की शर्ते हैं जिस कारण इससी दिन नियंतरन में बनी हुई है केंद श्राषित प्रदेश जंबू कश्मीर और केंद श्राषित प्रदेश लद्दाक संयुक्त उचुन्यायाले का नाम बदल करण जंबू कश्मीर एवं लद्दाक उचुन्यायाले कर दिया गया है शुकुवार को एक आदेश अनुसूचित किया गया था जिसमें राश्पती रामनात कोविन ने इस बदलाग को प्रभावी करने के लिए जम्बू कश्मीर पुनगठन आदेश 2021 पर हस्ताक्षर कर दिये हैं विदी मंत्रालें में न्याय विभागने शुकुवार को आदेश को अदिसूचित कर दिया आदेश में कहा गया है कि जम्बू कश्मीर पुनगठन अधिनियम 2019 को जम्बू कश्मीर राच्चे को केंद शाषित प्रदेश जम्बू कश्मीर और केंद शाषित प्रदेश लद लग्दाक उच्छ न्यायाले कर दिया गया है जो अन्य साजा उच्छ न्यायाले के नामों की तर्श पर है जैसे पंजाब और खर्याना उच्छ न्यायाले रखा गया था तो बता दें जम्मू कश्मीर एवं लग्दाक का न्यायाले का नाम बदल दिया गया है देश में कभी भी मॉडर्ना वैक्सीन की खुराक आ सकती है साकार ने अमेरिका को एक पत्र लिखा है जिसका जवाब आना भी बाकी है अगर इस पत्र में मौजूद कानूनी नियमों को लेकर आपसी सहमती बनती है तो उसके सब्ता भर में मौडर्ना वैक्सीन की पहली खेब भारता सकती है शुक्रवार को टीका करन एमपोवर्ड ग्रुप के च्रियर्में जॉक्टर वीके पॉल ने कहा कि मौडर्ना को दो सब्ता पहले अपात इस्तमाल केनुमती दी गई थी यही वो अभी प्रक्रिया में हैं अमेरिकी सरकार से बाच्ची चल रही है और कुछ कानूनी नियमों को पूरा करने के लिए पत्र व्यवाहार किया गया है फिलहाल इस्तिती ये मान सकते हैं कि भारत में कभी भी मौडर्ना वैक्सीन की पहली खेब पहुंच सकती है दरसल अमेरिका ने भारत को मौडर्ना की करीब सतर लाग खुराक दान भी देने का फैसल किया है केंद सरकार को जब इसकी जानकारी मिली तो कंपनी से आवेदन कराया गया इसके तुरंत बाद ही ड्रग कंट्रोलर जर्नल अफ इंडिया ने मौडर्ना वैक्सीन को आपात काली निस्सेमाल की अनुमती भी प्रदान करती इसी के साथ मौडर्ना देश की चौथी कोवेड वैक्सीन भी बन गई है उनके यहाँ वैक्सीन की खेफ तयार है अगर भारत से जल्द ही उने जवाब मिलता है तो वैक्सीन जल्द ही भारत महँचा दी जाएगी किसानों के संसत कूच के दौरान अज समाजविक तत्व बवाल करा सकते हैं को लेकर शोशल मीडिया पर तमाम वीडियो लगातार वारल हो रहे हैं और लोगों के मुबाल पर कॉल भी आ रही है इसमें बवाल के लिए उकसाने वाली भरकाओ बयान बाजी शामिल है इस आशरंका को देखते हुए खूफिया एजेंसियों ने सरकार को भीजी रिपोर्ट में सुरक्षा विवस्ता बढ़ाने की सला भी दी है और रिपोर्ट के बाद 6 जनवरी जैसी किसी अप्रिया घटना के मदे नज़र सुरक्षा बल सतर्ख हो गए हैं सायोगत किसान मोर्चा ने 22 जुलाई को संसत कूच का आईलान कर रखा है इसके तहट 12 राज्यों के संगटनों से करीब 200 किसान नेता संसत कूच करेंगे बता दे किसान नेता सिंगू बॉर्डर से बसों में बैट का दिलिज आएंगे और संसत से पहले मांच करेंगे कूफिय जन्सियों ने सरकार को रिपोर्ट सौपी है कि किसानों के कूच के दौरान असमाजिक तत्व वावाल करा सकते हैं जिसके लिए किसानों ने लोगों को उकसाया चा रहा है अलगाव वादी संगटन सिक्फ और जस्टिस ने पहले वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर वारल किया था और केसी जन्डा तलवाल लेकर दिली में घुसकर संसत पर कबज़ा करने की बात भी कही थी अब किसानों के मुबाल फोन पलगातार फोन कॉल आ रही हैं इसमें पंजाब को अज़ाद कराने समयत कई अन्य उक्साने वाली बाते कही जा रही हैं इसमें भी वही बढ़काऊ बाते दौराई जा रही हैं जो 26 जन्वरी के दौरान कही गई थी केरल में कोरोना संक्रमेंट के साथ साथ जीकावारस के मामले भी तेजी से बढ़ रहे हैं लगातार जीकावारस मरीजों की संख्या में वरद्दी हो रही है हाला कि विशेशक को कहना है कि इसे महामारी नहीं मान सकते लेकिन इसे नजर अंदाज भी नहीं किया जा सकता है इसलिए ना सिर्फ मामलों की निगरानी जरूरी है बलकि जिनोम सिक्वेंसिंग के इस तर पर भी तेजी से काम करना होगा ताकि कोरोना के अलग-अलग म्यूटेशन और जीका वारस की वास्त्विक स्तिती का पता चल सके नई दिल्ले सेत मौलाना अजाद मेडिकल कॉलेज के निदेशक डॉक्टर नलेश गुपता का मानना है कि जीका वारस की जांस प्रयोक शालब में होनी शाहिए इस वारस को लेकर भी चिंतित होने की जरूरत है ये एक ऐसा वारस है जो मच्छर के काटने से फैलता है और ये इस्तानी लोगों में बड़ी आसानी से फैल सकता है इसलिए अगर किसी प्रदेश या इस्तान में जीका के मामले सामने आ रहे हैं तो उन राज्यों पर निगरानी रखने की आवशकता है विशेशक्गों का कहना है कि जीका वारस सिर्फ केरल या दक्षिन राज्यों के लिए ही चिंता का विशे नहीं है बलकि पूरे देश के लिए चुनोती है क्योंकि मच्छर जनेत रोगों से सिर्फ एक ही नहीं बलकि सभी राज्ये प्रभावित हैं मलेरिया डेंगो चिकनगुनिया से संबंदेद मामले हर साल देखने के लिए मिलते हैं और इनी की वज़ा से मरीजों की मौते भी काफी होती है केवल केरल में ही अब तक अठाई से ज्यादा मरीज सामने आ चुके हैं जीका वारस ज्यादा ता एडीज प्रजाती के मच्छर के काटने से फैलता है जो डेंगो चिकनगुनिया और पीले बुखार को फैलाता है कि इसे प्रभावी डॉक्टर नियंतरन उपायों से रोखा जा सकता है वही नई देले सेथ CSIRIGIB के वरिश वज्याने डॉक्टर विनोध सक्रिया का कहना है कि जीका वारस को लेकार अब समय जिनोम सीक्वेंसिंग पर जोर देने का है सक्रवर्मन के फैलने कोले का मच्चरों की भूमी का का पता लगाना बहुत जरूरी है विज्ञाने के सतर पर इसके अध्यन होने चाहिए और अनुवांशिक महमारी को समझने के लिए सीक्वेंसिंग बहुत ज़्यादा जरूरी है हाला कि भारत के पास इसके लिए परियाप संसादन नहीं हैं COVID-19 के वज़ा से मौजुदा सभी संसादन व्यस थैंसे में राज्य सरकारों को जल से जल इस पर काम तेज करना चाहिए देश भर में मुबाइल फोन्स चोरी की घटनाएं सामने आती रहती हैं लोग मुबाइल चोरी होने के बाद F.I.R. भी दर्श करवाते हैं काई लोगों को तो ये फोन्स मिल जाते हैं लेकिन बड़ी संख्या में चोरी के मुबाइल फोन्स नहीं वापस मिल पाते हैं ऐसे में राजदाने दिल्ली में चोरी हुए 90,000 से ज़्यादा मुबाइल फोन्स को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है चोरी हुए इन फोन्स को लेकर दिल्ली पुलिस में F.I.R. दर्श कराई गई है इन मुबाइल फोन्स के अंतर राष्टी है I.M.I. नमबरों पर भी पिछले साल केंद सकार की शुरू की गई पर योजना के तहट केंदिया उपकरन पहचान रजिस्टर द्वारा ब्लॉक कर दिया गया है मारा जा रहा है कि इस कारवाई के चलते चोरी हुए मुबाइल फोन अब बेचे नहीं जा सकेंगे वहीं अवैद रूप से बेचे जाने वाले चोरी के ये मुबाइल हैंच से भारत में कहीं भी किसी भी नेच्वर्क से कनेक्ट नहीं हो पाएंगे ये कारवाई दिल्ले पुलस के तरफ से चूरी के मुबाइल बेचने वालों पर लगाने के उद्देश्वे से की कई है भारत ने भारतिय फोटो पत्रकार दानेश सिद्दिकी की हत्या की निंदा की है समचार एजनसी रॉयटर के लिए काम करने वाले पुरुसकार विजवेता भारतिय फोटो पत्रकार दानेश सिद्दिकी की मौत शुक्रवार को अफगानिस्तान के कंधार प्रांथ में पाकिस्तान से लगे एक बॉर्डर क्रोसिंग के पास अफगान स्टेनिको और तालिबान आतंकवादियों के बीच भीशन लडाई की कवरिश करने के दौरान हुई UN SEC में विदेश तचेव खर्शवर्दन श्रंकला ने कहा कि हम भात्य पोटो पत्र का दाने सिद्धिकी की खत्या की निंदा करते हैं जब वो कल अफगानिस्तान के कंधार में रिपोर्टिंग असाइमेंट पर थे मैं उनके शोक समपत परिवार के प्रती अपनी घेरी समवेदना व्यक्त करता हूँ वहिंदाने सिद्धिकी का शव तालिबान ने अंतर राश्टिये रेड क्रोस समीती को सौप दिया है इस संबद में एक सूत्र ने बताया कि हमें सूष्णा मिली है कि तालिबान ने शव आईसी झाटी को सौप दिया है एक हम अफगान अदिकारियों और आईसी झार्सी के साथ मिलकर शव को वापस लाने के लिए काम कर रहे हैं महीं सूत्रों ने बताया कि काबोल इसेद भारती दूतावास सिद्धी का शब वापस लाने के लिए अफगान अधिकारियों के संपर्क में हैं से पहले विदेश मंत वाले के प्रवक्तार इंदम बाग्ची ने कहा था कि सरकाफ वोटो पत्रकार के पईवार के संपर्क में हैं अफगानिसान के मीडिया पतिष्ठान तोलो न्यूज ने सूत्रों के हवाले से कहा कि सिद्धी कंधार के स्पिन बोल दाक जिले में लड़ाई को कवर करते हुए मारे गए हैं अगले साल 26 जनवरी को राज़ाने दिल्ली में गंटन्त दिवस की परेड का नसारा बेख़द अलग औख खास होने वाला है अगले साल ये परेड दोबारा तयार किये गए राजपत पर आयुजित की जाएगी पता दें केंद्री आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीब सिंगपुरी ने भी कहा है कि लोगों को एक ऐसा नजारा देखने के लिए मिलेगा जिस पर उन्हें गर्भ होगा अधिकारियों के अनुसार राष्टपती भवन से इंडिया गेट तक सेंट्रल विस्टा एवेन्यू के रीजवलोप्मेंट का काम इसी साल नवंबर तक पूरा होने की उम्मीद है हरदीब सिंगपुरी ने कहा कि निर्मान कार्यों के सिती की समिक्षा की जाएगी जिसके बाद उन्होंने अपने एक ट्वीच में लिखा कि सेंट्रल विस्टा एवेन्यू पर योजणा के निर्मान कार्यों किया समिक्षा की इस दोरान में साथ आवास और शेहरी मामलों के मंत्राले के सचेव अधिकारी CPWD के अधिकारी कॉंट्रेक्टर और इस पर योजणा के आर्किटेक्ट विमल पतेल भी मौजूद थे निर्मान कार्य तक समय के अनुसा संतोष जनक तरीके से चल रहा है और नागरे को को एक ऐसा एवेन्यू मिलेगा जिस पर उन्हें गर्फ होगा साथ ही उन्होंने कहा कि यहां आर्टिफिश्यल तालाबों पर बाहर पूलों का निर्मान भी किया जा रहा है साथी राजपत आने वारे लोगों के लिए यह अनुभव बेखदी अनुखा होने वाला है इसके साथ ही उन्होंने बताया कि सेंट्रल विस्टा एवेन्यू के री डेवलप्मेंट का काम इसी साल नवंबर तक पूरा हो जाएगा और अगले साल गंतन तो दिवस की परेड नव निर्मेत फ्राजपत पर आयूजित की जाएगी केंद्र सरकार ने शुक्रवार को दिल्ली हाइकोच में कहा है कि देश में 12-18 वर्ष की आयू वर्क के लिए जल्द ही जाएडर स्केडिला की वेक्सिन उपलप्त हो जाएगी साथी केंद्र ने कोट को बताया कि जर्ग्स कंट्रोलर जर्नल आफ इंडिया से वेक्सीन के इस्तिमाल की मंसूरी मिलने के बाद बच्चों के टीका करन को लेका पॉलसी तयार कर ली जाएगी एडिशनल सॉलिसीटर जर्नल चेतन शर्मा ने चीफ जस्टिज डियन पतेल और जस्टिज जोती सिंग की डिविशन बेंच ने बताया कि जाएडर स्केडिला ने बारत से 18 साल के बच्चों के लिए अपनी वेक्सीन जाएकोफ डी का ट्राइल पूरा कर लिया है साथी उन्होंने कब कोट से कहा कि दाखिल एक खलफ नामे में कहा है कि वैधानिग प्राफधानों के बाद ये वेक्सीन जल्द ही अपलब कराई जाएगी साथ ही उन्होंने कहा हाई कोट में बताया कि डी सी जी आई ने कोव वैक्सिन निर्माता कमपनी भारत बायचेक्स को दो से अठारा साल की आयूर वक्सिन के लिए क्लिनिकल ट्राइल के अनुमती दे दी है कोट में दाखिले की आचिका के जवाब में केंद्र ने खलफ नामा भी दाखिल किया है डिविजन बेंच ने कहा कि पूरे देश बच्चों की वैक्सिनेशन कोले का इंतजार कर रहा है और साथ ही मामलों की अगली सुनवाई 6 सितंबर को होगी जापान की रासानी टोकियो में 23 जुलाइस से अलमपरेख खेलो का आइजजर होने जा रहा है बार्तिय दल आज रवाना होगा बता दे हैं अलमपरेख खेलो में हिस्सा लेने जा रहा है इस दिल्म दल में कुल 90 खिलारी शामिल हैं भारत के कुछ खिलारी दूसे देशों में ट्रेनिंग करने के लिए के बाद सीधे टोक्यो पहुंच रहे हैं भारत के और से टोक्यो ऑलम्पिक खेलों में 119 खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं जबकि भारत ऑलम्पिक संग ने पहले की जानकारी इस बात की दे दी थी कि 199 खिलाड़ी समय दोसो अठाइस सदस्यों के दल को टोक्यो भीज़ा जाएगा बता दें भारत के लिए ऑलम्पिक ख संक्या 228 होगी जिसमें से सरसर पुरुष खिलारी और 52 महिला खिलारी शामिल होगे इसमें 85 पदक खिलारियों को चुनौती पेश करेंगे बता दें ऑलम्पिक खेलों में इतिहास में भारत का सबसे बड़ा दल हिस्सा लेने जा रहा है इससे पहले रियो ऑलम्पिक में 118 भ अंतराश्ट्रे क्रिकेट परिशद ने T20 विश्व कप मुकाबले के ग्रुप की घोश्का कर दी है बताने शुकरवार को उमान में ग्रुपों का निर्धारन किया गया रिल्चस्व बात ये है कि भारत अपने चीर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान के साथ एक ही ग्रुप मे हैं आखेवी बार दोनों टी में 2019 के वन डे वर्ल्ड कप में फिडी थी जिसमें भारत ने बाजी मार ली थी कोरोना भामारी की बज़ा से T20 विश्व कप 17 अक्टुबर से 14 नवंबर के बीच भारत की बज़ाए UAE और उमान में खिला जाएगा उमान में हुए समारों में I ICC अधिकारियों के साथ BCCI अधियक्ष सौरफ गांगुली और सचेव जैशाह भी हिस्सा लेंगे पता दे T20 वर्ल्ड कप के मैच शेजूल अगले हफते जारी किये जाने की पूरी संभाबना है इसके साथ ही टूर्नमेंट के पहले दौर में आर्ट क्वालिफाइंग टी नाम भी बिया, ओमान और पापुआ, न्यू गिनी भी शामिल हैं बता दे टूर्नमेंट का फाइनल 14 नवंबर को खेला जाएगा और अगामी टूर्नमेंट 2016 के बाद पहली T20 विश्व कप को होगा बता दे पिश्टी बाद वेस्ट इंडीज ने इंगलान्ड को खरा कर ख खताब जीत लिया था भारत के सूपर टेंट के ग्रूप मुकाबले में पाकिस्तान को छे विकेट से माद दी थी, वहीं सेमी फाइनल में भारत को वेंडीज के हाथो साथ विकेट से हाथ भी जेलनी पड़ी थी इस बॉलेटिन में फिलार के लिए इतना ही आप देखते रहें निस वाल इंडिया